Compound die, progressive die और ट्रांसफर डाई, ये सभी डाई Sheet Metal पार्ट्स को बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं और इनको अलग-अलग जगह पर ज़रूरत के हिसाब से यूज़ किया जाता है। यानी कि कहाँ पर Compound die का यूज़ करना है, कहाँ पर प्रोग्रेसिव die का यूज़ करना है और कहाँ पर ट्रांसफर डाई यूज़ करनी है, ये पार्ट के हिसाब से, मशीन के हिसाब से या कितने पार्ट की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से डिसाइड करते हैं। आज की इस वीडियो में हम इन डाई के टाइप्स के बारे में जानेंगे कि इनमें क्या-क्या डिफरेंस होता है और कब-कब कौन-कौन से टूल्स का यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं या मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको चैनल पर आने वाली नई-नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्रोग्रेसिव die के बारे में देखते हैं। प्रोग्रेसिव die को ज़्यादातर हाई वॉल्यूम पार्ट्स को कम टॉलरेंस यानी कि ज़्यादा एक्यूरेसी वाले पार्ट्स को बनाने के लिए सही माना जाता है। इस प्रोसेस में रॉ मटेरियल यानी कि सीट कोइल डायरेक्ट फीड की जाती है प्रोग्रेसिव die में फीडर की हेल्प से, यानी कि एक तरफ से सीट कोइल को डाई में फीड किया जाता है और हर स्ट्रोक के साथ सीट में ऑपरेशन पंच होता है, जैसे कि piercing, notching, forming, bending, trimming, separation etcetera, और दूसरे एंड से फाइनल कंपोनेंट प्रोड्यूस होता है और साथ में स्क्रैप भी साथ-साथ निकलता रहता है। फाइनल कंपोनेंट कोयल स्ट्रिप के साथ शुरू से एंड तक जुड़ा हुआ रहता है और फाइनल कंपोनेंट हमें आखिरी सेपरेशन ऑपरेशन के बाद ही मिलता है। प्रोग्रेसिव die को यूज़ करने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? सबसे पहले है प्रोग्रेसिव die का एसपीएम यानी कि स्ट्रोक पर मिनट बहुत ज़्यादा होता है और ये स्मॉल पार्ट्स को कम टॉलरेंस में ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। टूल लोडिंग और अनलोडिंग टाइम बहुत कम होता है अगर हम टेंडम टूल के कंपेयर में बात करें तो, क्योंकि प्रोग्रेसिव टूल सिर्फ एक होता है जबकि टेंडम टूल्स ज़्यादा होते हैं। हाँ, एक डिसएडवांटेज हो सकती है कि फीडर और कोयल की सेटिंग टाइम जो कि ज़्यादा हो सकती है। प्रोग्रेसिव die में मशीन कॉस्ट कम लगती है क्योंकि सिंगल प्रेस मशीन ही यूज़ होती है सिंगल पार्ट को बनाने के लिए, जिसकी वजह से कंपोनेंट कॉस्ट भी कम होती है। प्रोग्रेसिव टूल की एक बार लोडिंग करने के बाद हम लंबे समय तक टूल को रन कर सकते हैं और इसमें ऑपरेटर फटीग भी बहुत कम होता है क्योंकि ऑपरेटर की ज़रूरत सिर्फ मटेरियल लोडिंग और टूल लोडिंग अनलोडिंग के लिए ही होती है।
क्योंकि प्रोग्रेसिव डाई में एक बार में ही फाइनल कंपोनेंट बन जाता है तो ये मल्टीपल ऑपरेशन टाइम को सेव करता है as compare to tandem tool. उसके बाद आते हैं कंपाउंड डाई पर। कंपाउंड डाई का यूज़ सिंपल और फ्लैट पार्ट्स को बनाने के लिए किया जाता है, जैसे कि वॉशर। कंपाउंड डाई में रॉ मटेरियल स्ट्रिप के फॉर्म में यूज़ करते हैं और एक ही स्ट्रोक में मल्टीपल कट्स, पंचिंग, बेंडिंग या जितने भी ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं एक ही स्ट्रोक में हो जाते हैं और एक ही स्टेशन पर, जिससे फाइनल कंपोनेंट बनाने में बहुत टाइम सेव होता है और बल्कि कंपोनेंट कॉस्ट भी काफ़ी कम लगती है। कंपाउंड डाई को medium to high volume parts के लिए यूज़ किया जाता है, वो भी सिंपल पार्ट्स, वॉशर जैसे पार्ट्स के लिए। कंपाउंड डाई में स्पीड मेजर रोल प्ले करती है क्योंकि कंपोनेंट एक ही स्टेशन पर एक ही स्ट्रोक में फाइनल हो जाता है। और एक और चीज़ की कंपाउंड टूल का SPM stroke per minute component के साइज़ पर भी मैटर करता है। कंपोनेंट जितना छोटा होगा एसपीएम उतना ज़्यादा होगा और जितना बड़ा कंपोनेंट हैंडलिंग टाइम उतना ज़्यादा, तो एसपीएम उतना कम। कंपाउंड डाई को हम सही और फास्ट प्रोडक्टिव पार्ट्स यानी कि सिंपल पार्ट्स के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि वॉशर। कंपाउंड टूल के पार्ट्स की कॉस्ट बहुत कम होती है एज़ कंपेयर टू प्रोग्रेसिव या टेंडम डाई। कंपाउंड टूल की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी काफ़ी कम होती है क्योंकि only single and simple tool की मैन्युफैक्चरिंग होती है। कंपाउंड डाई का मैन्युफैक्चरिंग टाइम भी काफ़ी कम होता है as compare to progressive die. इसके बाद आता है transfer die. Transfer die basically transfer press पर यूज़ की जाती है। Transfer die number of tool operation का कॉम्बिनेशन होता है, जैसे कि forming, bending, restrike, piercing etcetera. इस टाइप की डाई में ब्लैंक सीट रोबोट की हेल्प से या फीडर की हेल्प से सबसे पहले टूल पर रखा जाता है। उसके बाद हर एक स्ट्रोक के बाद कंपोनेंट अगले टूल पर ट्रांसफ़र होता है फिंगर की हेल्प से और एंड में फाइनल कंपोनेंट बनता है। ट्रांसफ़र टूल को हम मीडियम या बड़े पार्ट्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं और इसमें ऑपरेटर की ज़रूरत सिर्फ तभी पड़ती है जब टूल की लोडिंग या अनलोडिंग या मटेरियल की लोडिंग करनी हो तो। ट्रांसफ़र टूल का एसपीएम बहुत ज़्यादा होता है as compare to tandem tool. Transfer tool को सिर्फ ट्रांसफ़र प्रेस पर ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर टेंडम प्रेस पर यूज़ करना हो तो टूल में माइनर मॉडिफिकेशन करनी पड़ सकती है। ट्रांसफ़र टूल की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ज़्यादा होती है और मैन्युफैक्चरिंग टाइम भी ज़्यादा होता है। ट्रांसफ़र टूल की एक बार लोडिंग करने के बाद लंबे टाइम के लिए रन कर सकते हैं क्योंकि ट्रांसफ़र टूल में ब्रेकडाउन के चांसेस काफ़ी कम होते हैं as compare to tandem tool, क्योंकि transfer tool man power operated नहीं होता है।
फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने डिफरेंट टाइप्स के टूल्स के बारे में जाना और उनके क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या डिसएडवांटेजेस हैं इसके बारे में भी जाना। अगर आज की इस वीडियो में आपको कोई डाउट है या कुछ पूछना या बताना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।